Hello friends, how are you all? Hope you all are fine and safe. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अपना मैक्सी यानी कि nighty vlog share कर रही हूँ। तो ये मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और मैं यहाँ पर कपड़े वॉश कर रही हूँ। तो मैंने आधा घंटा पहले कपड़े ही टाइट में भिगा कर रख दिए थे और आधे घंटे बाद मैं उनको वॉश कर रही हूँ। दो टब कपड़े हैं देखिए, और यहाँ पर नल है बाहर, तो मैं यहीं पर वॉश कर रही हूँ। आज मैंने वॉशिंग मशीन में कपड़े वॉश नहीं किए हैं, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मैं हाथ से कैसे कपड़े वॉश करती हूँ विदाउट वॉशिंग मशीन। वैसे तो सभी लोग करते हैं, पर मैं कैसे करती हूँ वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ पर कपड़े भिगा दिए थे और आधा घंटा पहले भिगा दिए थे, तो जो भी इनकी गंदगी थी वो निकल गई है। और बस थोड़ा सा इस तरीके से ब्रुश से साफ़ करते हुए जिनको साबुन की ज़रूरत है उनमें साबुन लगा लूँगी और जहाँ पर गंदगी हो रही है वहाँ पर मैं ब्रुश से भी साफ़ कर लूँगी। तो इस तरीके से मैं कपड़ों को वॉश करती हूँ बिना वॉशिंग मशीन के। तो डेली यूज़ के कपड़े हैं और पहले ही रख दिए थे भिगा कर, तो जल्दी साफ़ हो गए थे। और यहाँ पर मैं किचन में आ चुकी हूँ, यहाँ पर मैं मिर्च साफ़ कर रही हूँ। देखिए मिर्च की टहनियों को निकाल लेती हूँ और फिर रख देती हूँ, जिससे ख़राब नहीं होती है। और अब मैं किचन में झाड़ू लगा लूँगी, अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा है। तो वीडियो मैंने पहले बनाकर रख दी थी और उसको मैं पब्लिक करना रह गया था मेरा, तो आज मैं उसको पब्लिक कर रही हूँ। तो अब मैं झाड़ू लगा लूँगी किचन में। देखिए इस तरीके से मैं झाड़ू लगा लेती हूँ और किचन भी साफ़ कर लिया है। और झाड़ू लगाने के बाद अच्छे से मैं पोछा भी लगा लूँगी। तो आज मैं बहुत दिनों के बाद आपके साथ अपना ब्लॉग शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स जो भी वीडियो पर नए आएंगे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। तो इस तरीके से जहाँ पर थोड़ा थोड़ा गंदगी होगी घिस लूँगी मैं उसको कपड़े से ही। टाइल्स लगे हुए हैं तो जल्दी साफ़ हो जाता है और गंदगी भी जल्दी होती है, गंदे भी जल्दी होते हैं, भी जल्दी हो जाते हैं और गंदे भी जल्दी हो जाते हैं। तो इस तरीके से मैं किचन में पोछा लगा लूँगी, पूरे किचन में। एक बार वैसे लगाया था, एक बार फिर ऐसे लगा लूँगी। और ये देखिए अब मैं जो है इसकी फुटमैट्स वगैरह जो भी बिछाती हूँ मैं इसमें, वो मैं बिछा लूँगी। तो किचन मैंने साफ़ कर लिया है, कपड़े भी मैंने वॉश कर लिए थे। तो ये देखिए, और अब मैं अपने हैंड वॉश कर लूँगी। और ये यहाँ पर मैंने अपने हैंड वॉश भी कर लिए हैं और सब्जी भी रखी हुई है मैंने यहाँ पर, कद्दू की सब्जी बना रही हूँ मैं। तो ये देखिए इस तरीके से सब्जी भी मेरी पक चुकी है। और अब मैं इसको हिलाते हुए मैंने छोड़ दिया था, सब्जी बन गई थी, गैस बंद कर दी है। अब मैं हॉल के रूम में आ चुकी हूँ, यहाँ भी मैं पोछा लगा लूँगी।
तो फ्रेंड्स ये पहले का वीडियो है, तो अब बहुत दिनों के बाद मैं इसको पब्लिक कर रही हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से मैं पोछा लगा लूँगी, चारों कोनों में, सब कोनों में लगा रही हूँ क्योंकि टाइल्स है तो गंदगी जल्दी दिखती है। इस तरीके से लगाते हुए, और ये चारपाई है यहाँ पर रखी है, फोल्डिंग चारपाई, उसके नीचे भी मैं पोछा लगा लूँगी। तो यहाँ पर मैं कुछ बात भी कर रही थी और पोछा भी लगा रही थी। और ये देखिए इस तरीके से पूरे जो है हॉल के रूम में मैं पोछा लगा लूँगी। पोछा मैं इस तरीके से लगाती हूँ, इससे जो है एक तो एक्सरसाइज हो जाती है, दूसरा जो है फर्श जो है साफ़ हो जाता है। और मेरी हैबिट है इस तरीके से पोछा लगाने की, तो मैं लगा लेती हूँ। और चुके हैं, ये देखिए आपको दिख ही रहा होगा पोछा लगाने के बाद। अब जो है मैं ये, इसकी भी जो ये मैट्स वगैरह हैं इनको मैं बिछा लूँगी। ये देखिए हॉल के रूम की मैंने ये बिछा दी है और, और फुट मैट्स हैं, मैट्स हैं, जो भी हैं इनको मैं रूम में डाल लूँगी, अच्छे से बिछा लूँगी। ये देखिए, और ये वाली भी मैं डाल लेती हूँ। अब मैं आ गई हूँ बाहर आंगन के रूम, आंगन में मेरा बालकनी का बालकनी है ये, यहाँ पर आ चुकी हूँ। इसको भी मैं झाड़ लूँगी अच्छे से। और मैंने अपनी बाल बालकनी में तो बहुत अच्छा लगता है बैठने में, हवा भी चलती है और ग्रीन ग्रीन प्लांट्स भी लगे हैं सारे गमलों में मेरे, देखिए किस तरीके से। तो ये मैं है चप्पलों को साइड करते हुए इधर उधर सब चप्पल फैला देते हैं। कितने बार साइड करो बच्चे फिर वैसा ही कर देते हैं। बच्चे क्या कभी कभी तो हम बड़े भी कर देते हैं। और ये मेरे प्लांट्स लगे हुए हैं, आप बताना आपको मेरे प्लांट्स कैसे लग रहे हैं। और अभी बाहर जो है बरामदे में बहुत सा सामान रखा हुआ है, कभी उठाती हूँ दो चार दिन बाद फिर वैसे ही हो जाता है। तो बाहर वॉशिंग मशीन है, कूलर है और यहाँ भी प्लांट्स लगे हुए हैं, कपड़े भी हैं। तो इस तरीके से मैं जो है पूरे अपनी बालकनी कहिए या बरामदा कहिए, यहाँ से नीचे को सीढ़ियाँ हैं, मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया हुआ था ये अपना प्लांट भी और बालकनी सब। तो इस तरीके से मैं झाड़ू लगा लूँगी। ये देखिए यहाँ पर मैं सब झाड़ू लगा लिया है, गमलों को हटाते हुए भी लगा लूँगी। अब मेरे प्लांट्स जो फ्लावर हैं फूल आने लगे हैं, प्लांट्स में जो है जिनमें फूल आते हैं उनमें फूल आने लगे हैं। और कुछ तो हैं जो हरे ही रहते हैं उनमें फूल नहीं आते हैं, और कुछ ऐसे हैं जिनमें फूल आते हैं तो वो फूल आने लगे हैं अब। और इस तरीके से मैं कूड़ा उठा लूँगी यहाँ पर। और ये झाड़ू में बाल भी फंस जाते हैं उनको भी निकाल लूँगी। तो ये देखिए मैंने झाड़ू लगा लिया है और ये देखिए पूरा मैंने झाड़ू लगा लिया। नहीं सीढ़ियों में मैं फिर साफ़ करूँगी इस तरीके से साफ़ करते हुए।
और अब मैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं पोछा लगाने लग गई हूँ। ये देखिए पोछा मैं धोकर ले आई थी और इस तरीके से मैं सब तरह घुस घुस कर कोनो कोनों में जा जा कर पोछा लगा लूँगी। ये देखिए इस तरह इस तरह ही पोछा लगाती हूँ मैं, पूरे घर में इसी तरीके से पोछा लगाती हूँ। और ठंडी हो, गर्मी हो, बरसात हो, कुछ भी हो, जब भी मैं पोछा लगाती हूँ इसी तरीके से लगाती हूँ। ये मेरी हैबिट हो चुकी है अब इस तरीके से पोछा लगाने की। और मुझे जब तक ऐसे पोछा ना लगाओ मुझे साफ़ भी नहीं लगता है, और इस तरीके से लगाओ तो साफ़ हो जाता है, पूरे टाइल्स चमक जाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरे बरामदे में, बालकनी में मैंने इस तरीके से पोछा लगा लिया है। सब जगह जा जा कर मैं पोछा लगाती हूँ, गमलों को इधर उधर करके। तो फ्रेंड्स आप बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watch.